हेलो वेलकम दोस्तों, स्वागत करता हूँ फिर से आप सबको आपके अपने इस चैनल में। तो जिस वीडियो के अंदर हम डिटेल्स में डिस्कस करेंगे Bitcoin के बारे में, साथ ही में हम यहाँ पर डिटेल्स में बात करेंगे कुछ ऐसे ऑल्ट कॉइन्स के बारे में और यहाँ पर डिटेल्स में डिस्कस करेंगे कि एक्जैक्टली Bitcoin एंड बाकी वर्ल्ड्स के प्राइस के अंदर क्या मूवमेंट हमें देखने को मिलेगा। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली इस वीडियो के अंदर लाइव मैं दो लाख ही विनर्स का नाम अनाउंस करूंगा जिनको वीआईपी एक्सेस फ्री में मिलेगा। जैसे कि हमने पहले आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि जितने भी लोग यहाँ पर जो है लास्ट वीडियो के अंदर जो भी मैंने वेबसाइट का नाम बताया था उस वेबसाइट के अंदर जितने भी लोगों ने रजिस्टर किया है उन लोगों को यहाँ पर हम दो लाख विनर्स को वीआईपी एक्सेस प्रोवाइड करेंगे। तो इस वीडियो के अंदर मैं लाइव आप लोगों के सामने दिखाऊं दिखाऊंगा कि एग्जैक्टली कौन से ऐसे दो लाख विनर्स है और उनके नाम भी मैं आप लोगों के सामने यहाँ पर अनाउंस भी कर दूंगा। बाकी यहाँ पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप में से जितने भी लोग चैनल पे वीडियो देख रहे हो तो हमेशा कमेंट्स करते रहना ताकि जो है आने वाले टाइम में आप और भी ऐसे लकी गिव अवेज जीत पाओ, ठीक है। तो अब इस टाइम पे चलिए सबसे पहले बात करते हैं Bitcoin के बारे में कि एग्जैक्टली बीटीसी में हमें क्या मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो Bitcoin के प्राइस को देखो तो प्राइस के लिए हमने मॉर्निंग में भी डिस्कस किया था कि प्राइस यहाँ पर ये जो ट्रेंड लाइन है इसी ट्रेंड लाइन पे हमें प्राइस के लिए रेजिस्टेंस पहले भी देखने को मिला था। लाइक अगर आप देखोगे तो यहाँ पर ऑलरेडी हमें एक बार रेजिस्टेंस देखने को मिला और यहाँ से पहले बार रेजिस्टेंस लेने के बाद हमें प्राइस के अंदर एक अच्छा सा ड्रॉप डाउन देखने को मिला था जो कि हमें प्राइस 24,070 के आसपास देखने को मिला, ठीक है। तो उसके बाद फिर से प्राइस ऊपर गया, आफ्टर गोइंग that much यहाँ से फिर से प्राइस के अंदर ड्रॉप डाउन देखने को मिला। उसके बाद फिर से प्राइस के अंदर हमें अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिला, बट पहले बार हमें जब प्राइस इसी जोन पे देखने को मिला तो प्राइस ने इसी ट्रेंड लाइन पे स्ट्राइक किया। After striking over that trend line यहाँ से हमें प्राइस के अंदर थोड़ा रिजेक्शन देखने को मिला। रिजेक्शन लेने के बाद प्राइस नीचे आया और उसके बाद जो हमें प्राइस के अंदर थोड़ा अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिला है। तो अब इस टाइम पे नेक्स्ट क्या मूवमेंट हमें Bitcoin के प्राइस के अंदर देखने को मिलेगा, तो नेक्स्ट अगर प्राइस यहाँ से नीचे आता है तो फिर प्राइस हमें इसी जोन पे 25,781 यहाँ पर हमें प्राइस देखने को मिलेगा। और अगर इसी जोन पे प्राइस अपना सपोर्ट को सस्टेन करता है वेल एंड गुड, हमें यहाँ से प्राइस के अंदर थोड़ा और भी अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिलेगा जो कि हमें प्राइस 26,981 एंड लेटर हमें प्राइस के अंदर थोड़ा मूवमेंट देखने को मिलेगा। लेकिन अब इस टाइम पे प्राइस जब नीचे आएगा तो फिर प्राइस के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये होगा कि प्राइस इसी जोन को सस्टेन करे 25,781। अगर प्राइस 25,781 को सस्टेन नहीं कर पाता है that means कि यहाँ से हमें प्राइस के अंदर फर्दर और भी ड्रॉप डाउन देखने को मिलेगा जो कि हमें 24,825 के आसपास देखने को मिलेगा। तो इस टाइम के लिए फॉर now आप इसी जोन को देख सकते हो जो कि है समवेयर अराउंड इसी जोन को 25,825। इसी जोन पे अगर बीटीसी आता है और यहाँ पर अपना सपोर्ट को सस्टेन करता है वेल एंड गुड, यहाँ से हमें प्राइस के अंदर मूवमेंट देखने को मिलेगा। अगर ब्रेकडाउन होता है जैसे कि मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि प्राइस हमें 24,800 के आसपास देखने को मिलेगा। होप सो कि आपको यहाँ पर बीटीसी के बारे में समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली Bitcoin के प्राइस के अंदर क्या मूवमेंट हमें आने वाले टाइम में देखने को मिल सकता है। तो चलिए फिर हम बात करते हैं सबसे पहले इथेरियम के बारे में कि एग्जैक्टली इथेरियम में हमें क्या मूवमेंट देखने को मिलेगा। जैसे ही हमें Bitcoin के प्राइस के अंदर मूवमेंट देखने को मिला तो सिमिलर काइंड ऑफ मूवमेंट हमें इथेरियम के प्राइस के अंदर भी देखने को मिला था। तो अब इस टाइम पे इथेरियम के प्राइस को देखोगे तो इथेरियम के प्राइस चल रहा है समवेयर अराउंड 1730 के आसपास। एंड इथेरियम ने इसी जोन से समवेयर अराउंड 1772 ये जो जोन है इसी जोन पे इथेरियम के लिए एक मेजर रेजिस्टेंस है, जहाँ से ऑलरेडी यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इसी जोन से हमें प्राइस के अंदर रेजिस्टेंस देखने को मिला था, जिसके कारण प्राइस के अंदर ड्रॉप डाउन भी हुआ था। तो अब इस टाइम पे प्राइस फिर से समवेयर अराउंड उसी जोन के आसपास से हमें जो है प्राइस के लिए रिजेक्शन देखने को मिला। And after taking rejection from that zone या सब इस टाइम पे हमें प्राइस के लिए ड्रॉप डाउन देखने को मिल रहा है। तो नेक्स्ट हमें प्राइस कौन से जोन के ऊपर देखने को मिल सकता है, तो इथेरियम के लिए तो यहाँ पर एक माइनर सपोर्ट हमें देखने को मिलेगा 1710 के आसपास। अगर प्राइस इसी जोन को सस्टेन करता है वेल एंड गुड, यहाँ से हमें प्राइस के अंदर थोड़ा अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिलेगा। अगर इसी जोन पे अगर इथेरियम अपना सपोर्ट को सस्टेन नहीं कर पाता है, जो कि 1710 के आसपास आप पकड़ लो कि इसी जोन पे अगर इथेरियम अपना सपोर्ट को सस्टेन नहीं करेगा, दैट मीन्स कि हमें प्राइस इसी जोन पे देखने को मिलेगा 1678 के आसपास, ठीक है। तो मेरे हिसाब से तो यहाँ पर बेटर यही होगा कि प्राइस अगर इसी जोन पे आता है 1680, ये जो जोन है इसी जोन को आपको देखना है। अगर इसी जोन पे आता है तो यहाँ से हमें एक पॉसिबल लॉन्ग पोजीशन के लिए हम जा सकते हैं। रीजन बीइंग अगर प्राइस यहाँ पर आएगा तो यहाँ से प्राइस कुछ इस तरीके से ऊपर जा सकता है, उसके बाद फिर से हमें प्राइस के अंदर ड्रॉप डाउन देखने को मिलेगा। लेकिन ये जो जोन होगा 1680, ये यहाँ पर इथेरियम के प्राइस के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस जोन का अगर ब्रेकडाउन होगा दैट मीन्स हमें प्राइस के अंदर फर्दर बहुत ज्यादा ड्रॉप डाउन देखने को मिलेगा। तो मेरे हिसाब से राइट नाउ आपको इसी जोन के अकॉर्डिंग ही अगर आप अपना ट्रेड लेने का सोच रहे हो तो फिर अकॉर्डिंग टू दिस जोन आप अपना ट्रेड सेटअप भी कर सकते हो, ठीक है। तो बाकी यहाँ पर अगर आप इसी ट्रेंड लाइन की बात करोगे तो ये जो ट्रेंड लाइन है इसी ट्रेंड लाइन पे हमें ऑलरेडी प्राइस के लिए मल्टीपल टाइम्स रेजिस्टेंसेस देखने को मिले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो प्राइस के लिए हमें यहाँ पर एक बार रेजिस्टेंस देखने को मिला, after taking resistance from that zone price तो नीचे आया, लेकिन अब इस टाइम पे अगर इथेरियम इसी जोन के अबव अपना सपोर्ट को सस्टेन कर लेता है, जैसे कि अगर आप देखोगे तो ऑलरेडी बीटीसी के अंदर भी सिमिलर काइंड ऑफ सिनेरियोज हमें देखने को मिला था, जिसके कारण बीटीसी के प्राइस के अंदर भी हमें मूवमेंट देखने को मिला। तो इथेरियम अब इस टाइम पे इसी जोन के अबव अगर अपना सपोर्ट को सस्टेन करेगा दैट मीन्स कि यहाँ से इथेरियम के प्राइस के अंदर भी हमें थोड़ा अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है, ठीक है। होप सो कि आपको यहाँ पर बातें समझ में आ गई होगी कि इथेरियम के प्राइस के अंदर क्या मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। तो चलिए फिर हम सबसे पहले यहाँ पर रैंडम कमेंट पिकर से जो भी यहाँ पर लकी विनर है उनका नाम अनाउंस कर देते हैं, उसके बाद हम बात करेंगे कुछ और भी ऐसे ऑल्ट कॉइन्स के बारे में। तो ये जो है ये हमारा ऑलरेडी पोस्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर देखोगे तो आप में से बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी कमेंट भी करके रखा हुआ है, तो हर एक कमेंट को मैं यहाँ पर आपको दिखाना चाहूँगा कि एग्जैक्टली कितने कमेंट्स है। तो मैं सबसे पहले तो जाऊँगा रैंडम नंबर पिकर्स के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आ चुका हूँ रैंडम नंबर पिकर्स के ऊपर, और यहाँ पर जाने के बाद मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर मैं जनरेट करूँगा एक नंबर को, और ये जो नंबर जनरेट होगा उस नंबर से मैं यहाँ से ये जो हम अपने कॉमेंट्स किए थे ना, तो उन कॉमेंट्स के अकॉर्डिंग मैं देखूंगा कि एग्जैक्टली कौन सा नंबर पे कॉमेंट्स है, तो उसी कमेंट को मैं यहाँ पर पिक करूंगा। लेट सपोज कि रैंडम कमेंट पिकर के पिकर के ऊपर यहाँ पर 10 नंबर यहाँ पर आया है, तो मैं यहाँ पर फर्स्ट से 10 नंबर तक गिनूंगा, जैसे कि 1 2 3 4 करके ऐसे गिनूंगा, और उसके बाद जो भी कमेंट से 10 नंबर पे आएगा उसी वही जो है यहाँ पर विनर होगा, ठीक है। तो चलिए पर हम इसको स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं जनरेट करूंगा, तो यहाँ पर जनरेट में देखते हैं कि कौन सा नंबर आता है। तो एटीन्थ नंबर हमें देखने को मिला है। तो सबसे पहले तो मैं जाऊंगा यहाँ पर इस कमेंट सेक्शन के ऊपर और मैं सबसे पहले काउंट करूंगा कि एटीन्थ नंबर कमेंट कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पर वन टू थ्री फोर ऐसे करके मैं यहाँ पर काउंट करूंगा और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली एटीन्थ नंबर कमेंट कौन सा है। तो यहाँ पर एटीन्थ नंबर अगर आप कमेंट में देखोगे तो एटीन्थ नंबर कमेंट में ये आया है, इनका नाम क्या है, अमित कुमार जैन। और इनका कमेंट को अगर आप देखोगे तो ऑलरेडी तो इन्होंने यहाँ पर बहुत ज़्यादा बदतमीजी भी की है, तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, बट उन्होंने अपना कोई भी फोटो शेयर नहीं किया है जिसके कारण उनको ये गिव अवे नहीं मिलेगा, ठीक है। तो मैं फिर से और एक रैंडम नंबर को पिक करता हूँ और उसके बाद देखता हूँ कि exactly next random comment picker कौन होता है। तो यहाँ पर नेक्स्ट हमें मिला है 19, ठीक है। तो 19 में कौन है, जो भी है उसका नाम हम यहाँ पर आपको बता देते हैं कि एग्जैक्टली 19 में हमें कौन देखने को मिला। 19 में है निखिल। तो निखिल अगर आप यहाँ पर वीडियो को देख रहे हो तो फिर आप ज़रूर से हमारे टीम को मैसेज कर दीजिए ट्विटर के ऊपर। ये जो स्क्रीनशॉट है इस स्क्रीनशॉट स्क्रीनशॉट को लेकर आप ज़रूर से यहाँ पर जो है मैसेज कर सकते हो, आपको VIP access free of cost मिल जाएगा, ठीक है। आपका नाम है निखिल और आपका जो यूजर आईडी है उस यूजर आईडी को भी मैं नोट डाउन कर लूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर नेक्स्ट जो कमेंट पिकर है उनको यहाँ पर मैं चूज कर लेता हूँ कि एग्जैक्टली नेक्स्ट जो कमेंट पिकर है वो है टेंथ नंबर जो कमेंट है उस कमेंट को मुझे पिक करनी है, ठीक है। तो टेंथ नंबर पे कौन है वो हम देख लेते हैं और उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि एग्जैक्टली टेंथ नंबर पे किसको मिला है। तो टेंथ नंबर पे अगर आप देखोगे तो टेंथ नंबर पे है शाहबाज ईगल बोल के कुछ है उनका नाम। तो आपको भी मैं आपको यही बोलूँगा कि एग्जैक्टली आप हमारे टीम को जाके ज़रूर से मेल कर देना, यहाँ पर हमारे टीम को ट्विटर में जाके ज़रूर से आप दोनों मैसेज कर लेना स्क्रीनशॉट लेके, ताकि आपको जो है यहाँ पर VIP access free of cost मिल जाए, ठीक है। जितने भी लोग नहीं जीत पाए हो कोई भी दिक्कत नहीं है, वीडियोस के अंदर कमेंट्स करते रहो, आने वाले टाइम में और भी ऐसे गिव अवेज हम लेकर आते रहेंगे जिससे आपका भी बहुत ज़्यादा फायदा होगा। कमेंट करने में आपका कोई भी पैसे नहीं लगते, फ्री ऑफ कॉस्ट आप कमेंट कर सकते हो और आपका जो भी क्वेरी होता है उसके बारे में हमें जानकारी मिलती है कि एग्जैक्टली आप कौन सी कॉइन के ऊपर जो है आपको डिटेल्स में जानना है, ठीक है। तो चलिए फिर हम बात करते हैं सबसे पहले ऑल्ट कॉइन्स के बारे में कि एग्जैक्टली नेक्स्ट हमें ऑल्ट्स के प्राइस के अंदर क्या मूवमेंट देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले बात करते हैं गाला के बारे में। तो गाला के अगर आप प्राइस को देखोगे तो ऑलरेडी गाला के अंदर हमें एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला। लाइक जैसे ही बाकी ऑल्ट्स के प्राइस के अंदर हमें मूवमेंट देखने को मिला तो सिमिलर काइंड ऑफ मूवमेंट हमें गाला के प्राइस के अंदर देखने को मिला। और गाला एक चैनल के अंदर मूव कर रहा है जहां पर अगर आप देखोगे तो नीचे वाला जो ट्रेंड लाइन है इसी ट्रेंड लाइन पे हमें सपोर्ट देखने को मिल रहा है and after taking support over that zone यहाँ से प्राइस ऊपर जा रहा है और उसके बाद फिर से हमें प्राइस के अंदर ड्रॉप डाउन देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर प्राइस ने इसी जोन पे अपना सपोर्ट लिया and after taking support over that zone यहाँ से प्राइस के अंदर हमें फिर से थोड़ा बहुत मूवमेंट देखने को मिला। तो अब इस टाइम पे गाला के लिए ना आप यहाँ पर वेट करो कि एग्जैक्टली गाला अगर zero point zero four zero six eight ये जो जोन है इस जोन के आसपास आता है तो फिर यहाँ से आप अपना लॉन्ग पोजीशन के लिए देख सकते हो। रीजन बीइंग गाला अगर इसी जोन के आसपास आके अपना सपोर्ट को लेगा that means कि यहाँ से प्राइस फिर से इसी जोन को जाकर रिटेस्ट करने की कोशिश भी करेगा, ठीक है। तो गाला में अगर आप एंट्री लेने का सोच रहे हो तो या तो इसी जोन पे आप एंट्री लो zero point zero four zero double three, या तो आपके लिए और एक ऑप्शन है जैसे कि अगर गाला इसी जोन का ब्रेकआउट करता है, ये जो ऊपर वाला जो ट्रेंड लाइन है इसी ट्रेंड लाइन से अगर प्राइस ब्रेकआउट लेता है that means किसी ब्रेकआउट पे भी आप अपना ट्रेड जरूर से ले सकते हो, ठीक है। होप सो कि आपको यहाँ पर इस वीडियो के अंदर डिटेल्स में सब बातें समझ में आ गई होगी। बाकी कोई भी डाउट या कंफ्यूजन है आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर भी जरूर से बता सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।